नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। बहराइच हिंसा मामले में योगी सरकार का हंटर तेजी से चल रहा है, जिससे बवाल मचा हुआ है। एक तरफ कट्टरपंथियों की गिरफ्तारी और एनकाउंटर जारी है, तो दूसरी तरफ लापरवाही बरतने वाले अधिकारियों पर भी योगी का डंडा चल रहा है। अब मामले में एएसपी ग्रामीण पवित्र मोहन त्रिपाठी को हटाते हुए उन्हें डीजीपी हेडक्वार्टर्स भेज दिया गया है। ऐसा माना गया कि स्थानीय पुलिस अगर अलर्ट होती तो हिंसा इतनी नहीं भड़कती। वहीं योगी सरकार अब और बड़े एक्शन की तैयारी कर चुकी है। हिंसा के बाद शहर में PWD की तरफ से नोटिस जारी की गई, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। यह नोटिस उन संपत्तियों को चेतावनी देता है जो सड़क के 60 फीट की सीमा के भीतर बनी है, जिसमें दुकान और मकान शामिल है। इन तीन दिनों के अंदर गिराने की सख्त हिदायत दी गई है, वरना bulldozer कार्रवाई होगी। bulldozer कार्रवाई का मामला हाईकोर्ट के बाद अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाते हुए इसे रोकने की गुहार लगाई गई है। इन सब के बीच सपा मुखिया AkhileshYadav ने बहराइच हिंसा को बीजेपी का प्लान बता दिया है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं Capital TV के executive editor Rajeev sir. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या लग रहा है कि आरोपी सुप्रीम कोर्ट जाएं चाहे हाई कोर्ट जाएं, बच जाएंगे क्या?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट आदेश दे या हाई कोर्ट ये कहे कि bulldozer नहीं चलेगा, लेकिन bulldozer तो पहले ही चल चुका है। ये नोटिस के साथ ही परेशानियां बढ़ गई। जैसे ही नोटिस लगा, वहां के 26 परिवार बोरिया बिस्तर लेकर गायब हो गया कि देखो, अगर ये हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के आदेशों का इंतजार करते रहोगे तो हो सकता है जो बचा खुचा मकान है वो भी तोड़ के खत्म कर दिया जाएगा, फिर हम कहीं के नहीं रहेंगे। इसलिए डर इन लोगों के अंदर है और ये डर होना लाजमी है, होना चाहिए, क्योंकि जब तुम पूरे हिंदुस्तान में एकता की बात करोगे मुसलमानों के बीच, तो फिर हिंदुओं को भी एकता की ही बात करनी चाहिए।
जी,
हिंदू एकता थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, लेकिन कुछ समय लगने के बावजूद थोड़ा दिखाई तो पड़ रहा है। योगी और उनका एक्शन, योगी केवल अकेले नहीं है, योगी एक विचारधारा है। वो विचारधारा है जिसका प्रभाव कांग्रेस शासित हिमाचल में भी पड़ रहा है, जिसका प्रभाव भारतीय जनता पार्टी शासित उत्तराखंड में भी पड़ रहा है और जिसका प्रभाव केरल से लेकर कर्नाटक तक है।
जी,
एक विचारधारा उन्होंने दी कि देखो, अगर हिंदुत्व की बात हम करते हैं तो हमें शर्म नहीं आनी चाहिए, अगर हम हिंदुत्व का प्रदर्शन करते हैं तो हमें शर्म नहीं आना चाहिए। और दूसरी बात, जो जैसा करता है उसी तरीके से उसको जवाब दो। ये सरकार भी करेगी और खुद लोगों को भी करना होगा। इसलिए तो उत्तराखंड के चमोली में क्या हुआ, वहां पर नो एंट्री का बोर्ड लगाया गया, मुसलमान इस गांव में नहीं आ सकते, और वहां 14-15 घर है मुसलमानों का।
जो 14-15 परिवार वहां रहता है उसको टोटल इकोनॉमिकली बाइकाट कर दिया गया, उसे कोई लेन देन बातचीत नहीं होगी, ये बात कही गई। और इसके बाद उत्तराखंड की बात है, और उत्तराखंड की चर्चा कौन कर रहा है? ओवैसी कर रहा है। हैदराबाद से बोल रहा है क्या मुसलमान अछूत हो गया है, क्या मुसलमानों से बातचीत नहीं की जाएगी, उसे गांव में नहीं लाया जाएगा, तो ये स्थिति हिंदुस्तान में चलेगी। ये हिंदुस्तान में ही चलेगी, क्योंकि तुमने ऐसा दिखाया है, किया है। अपने कर्मों की सजा तो तुम्हें भुगतना पड़ेगा। बहुत दिन तक राज कर लिए हम लोगों के खिलाफ षड्यंत्र करके, कॉन्स्पिरेसी करके, ये साजिश तुम लोग करते रहे और राज भी तुम लोग करते रहे। ये सारे राजनीतिक पार्टियों को भरमाते रहे। मुसलमान इकट्ठा होता है, वो वोट एक ही पार्टी को देगा, अगर तुम मेरे साथ नहीं आए तुम्हें नहीं देगी। ये AkhileshYadav चिल्ला चिल्ला कर क्यों कह रहे हैं? क्यों AkhileshYadav इतने बातें आज करने लगे कि ये बहराइच हिंसा है, भारतीय जनता पार्टी की कॉन्स्पिरेसी? तो क्या भारतीय जनता पार्टी ने उन मुसलमानों को कहा था तुम पत्थर फेंको, तुम गोली चलाओ, क्योंकि वो तो मुस्लिम मोहल्ला है और वहां तो पैठ समाजवादी पार्टी की ज्यादा है
और शुरुआत तो उन्हीं लोगों की तरफ से की गई।
और समाजवादी पार्टी की पैठ है तो तुम लोगों ने पत्थर पिकवाए होगे, मुस्लिम ध्रुवीकरण तो तुम लोग करते हो। तो एकजुटता की बात है, ये पत्थरबाज, ये पत्थरबाजी गैंग, ये जिस तरीके से मुसलमानों ने पत्थरबाजी सीखी है, ये पूरे दुनिया में इसका मोडस ऑपरेंडी एक ही है, हर जगह पर। कहीं भी ऐसा नहीं हुआ कि किसान आंदोलन हुआ तो सब किसान पत्थर लेके चला आया। किसान आंदोलन हुआ, उसमें भी लोगों ने प्रदर्शन किया, आसपास में हंगामा खड़ा हुआ, वहां भी पिटाई चुराई हुई और वहां भी वाटर कैनन चलाए गए, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं हुआ कि वो पत्थर लेकर आए थे। लेकिन यहां जो भी प्रदर्शन होता है, कश्मीर से लेकर नॉर्थ ईस्ट तक, यानी कि आप असम में देख लीजिए या कश्मीर में देख लीजिए या केरल में देख लीजिए, ये प्रदर्शन करने आएगा, सीए के खिलाफ भी जो प्रदर्शन हुआ वो पत्थर लेकर आएगा। क्यों? इसके पीछे एक बड़ी वजह है, क्योंकि इसके दिमाग में पत्थर है। हज करने जाते हैं लोग, वहां क्या करते हैं? शैतान को पत्थर मारता है। अब शैतान कौन? शैतान को पत्थर मारना तो इन लोगों के दिमाग में बनाया गया कि देखो शैतान कौन है, जो गैर मुस्लिम है वो तो सब शैतान है, वो शैतान को पूजता है। तो ये जो तुम जिसको दिख, देख रहे हो वो सब शैतान है, इसलिए उसको पत्थर मारो।
अब पत्थर मारने की परंपरा इन लोगों ने बना ली, जहाँ दिखा वहाँ पत्थर मार दिए। घर पर पत्थर रखे रहेगा, हिंदू पर्व त्योहारों में जुलूस निकाले जा रही है, पत्थर रख लो अपने अपने घरों के ऊपर। ये पत्थर रखने की परंपरा इन लोगों ने बना ली है, क्योंकि ये धार्मिक व्यवस्था इसके अंदर है। शैतान को पत्थर मारने की व्यवस्था इन लोगों ने की और गैर मुसलमानों को शैतान बना दिया इन लोगों के यहाँ। अगर मदरसों में कई बार पढ़ाई लिखाई होती है, उस समय बच्चों को पढ़ाया जाता है, मुस्लिम बच्चे, और उसको कहा जाता है देखो अगर तुम हिंदू त्योहार मनाते हो तो क्या होगा, कौन खुश होंगे, अल्लाह खुश होंगे या शैतान खुश होगा? अगर दीपावली मनाते हो, होली मनाते हो, कौन खुश होगा, अल्लाह खुश होंगे या शैतान खुश होगा? अब सबको बताया जाता है कि शैतान खुश होगा, क्योंकि अल्लाह तो उसी पर्व के लिए अनुमति देंगे जो इस्लाम में स्वीकार्य है। तो इसलिए शैतान किसको कह रहा है? शैतान हम हिंदुओं को कह रहा है। वो यहाँ काफिर ही नहीं, हमें शैतान भी मानता है। और जब शैतान मानेगा तो इस व्यवस्था के खिलाफ जाएगा और उसी शैतान के ऊपर हर समय पत्थरबाजी के लिए तैयार रहेगा। पत्थर तो इसके दिमाग में चलते हैं, हर लोग सुनता है, जो हज के लिए जाए न जाए, सबके दिमाग में ये तो रहता है कि वहाँ जाके शैतान को पत्थर मारना है। तो जो लोग हज न जा पाते हैं वो यही शैतान ढूंढ लेता है अपने दिमाग में, ये हिंदू हमारे लिए शैतान है। हम ही एक कंफ्यूज कौम है, हिंदुओं में कंफ्यूजन इस बात को लेकर है कि हम शैतान बना नहीं पाते किसी को। हम क्या कहते हैं, गंगा जमनी तहजीब पर चलने वाले लोग हैं, हम भाईचारे पर चलते हैं, हमारे लिए सब एक ही समान है। ये वसुधैव कुटुंबकम की बात जब चली थी तो हमारे खिलाफ कोई ऐसा धर्म नहीं था जिससे लड़ सकते थे। हमारा संघर्ष केवल अपने धर्म के लोगों से था, चाहे रावण या महिषासुर या अहिरावण हो, कोई भी राक्षस जो था वो सनातन धर्म से ही ताकत लेता था, वो प्रवृत्तियों का अंतर था। ऐसा नहीं था कि रावण किसी और देवता देवी की पूजा कर रहा था, वो भी ब्रह्मा विष्णु महेश से ही आशीर्वाद लेके उन्हीं के साथ उन्हीं की तपस्या करके ताकतवर बना था। या महिषासुर हो या फिर भस्मासुर हो, सारे राक्षस जो थे वो हमारे ईश्वर की ही पूजा करके उनसे ताकत लेते थे और उसके बाद प्रवृत्ति बंद करते थे। हम अपनों के बीच लड़ रहे थे, अब क्या है, अब दूसरों से लड़ रहे हैं। दूसरे जो कि अरब से ये विचार लेकर आए हैं कि हमारे हाथों में पत्थर हमेशा होना चाहिए, शैतान दिखे पत्थर मार दो। ये पत्थर मारने की परंपरा इन लोगों ने बना ली है, तो हमें भी तो व्यवस्था करनी पड़ेगी। यही बात योगी ने विचारधारा ये रखी है और लोगों ने अपने आप को समझा है कि देखो ये ऐसा करता है तो हमको भी ऐसा ही करना चाहिए। तो चमौली में ऐसा कर दिया, नो एंट्री का बोर्ड लगा दिया, एंट्री पर प्रतिबंध लगा दिया। हर जगह पर अब ये चल रहा है, ये हमें बहिष्कार करेगा, हम भी बहिष्कार करते हैं। तो ओवैसी वहाँ से चिल्ला रहा है कि मुसलमानों को अछूत बना दिया। अब अछूत बनाने की शुरुआत हुई है, ये धीरे धीरे और बढ़ेगी। तुम लोग ऐसे भी एक क्षेत्र विशेष में रहकर वहाँ पर किलेबंदी करते हो, तो इसलिए उस किले को ढाने का तरीका यही है कि उस किले के बाहर के दरवाजे तुम्हारे लिए बंद हो, तुम्हारा पूरी तरीके से आर्थिक बहिष्कार भी हो। हम लेन देन उस व्यक्ति से, उस समुदाय से नहीं रखना चाहते जो कि हमारे पैसे से ही हमें ही बर्बाद करने पे तुला हुआ है। हम उसके लिए व्यवस्था करें, हम उसको अपने यहाँ काम पर रखें, हम उसको पेमेंट दें, हम उससे सामान खरीदें, हम उसके लिए आर्थिक व्यवस्था करें। और वो मजबूत होकर क्या बनेगा? वो मजबूत होकर बनेगा जाकिर नायक, वो मजबूत होकर बनेगा अकबरुद्दीन ओवैसी, वो बन-, मजबूत होकर बनेगा असदुद्दीन ओवैसी। तो हम उसको मजबूत क्यों करें? ये सवाल अब गंभीर हो चुका है। इसीलिए ये योगी की जो बात है वो कर्नाटक में भी उसी तरह से लागू होता है और हिमाचल में भी उसी तरह से लागू हो रहा है। हिमाचल में क्या है, देखिए अभी संजौली में खुद ही ये लोग तैयार हो गया, नहीं नहीं मस्जिद का ऊपरी हिस्सा हम तोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि हिमाचल में सरकार कांग्रेस की है, लेकिन कांग्रेस की सरकार में सारे कांग्रेसी कंफ्यूज्ड हिंदू नहीं हैं, उनके मंत्री कुछ हिंदू हैं। सारे कांग्रेसी जो है राहुल गांधी के हिंदुत्व पर भरोसा नहीं करते कि अंदर अंदर तो इस्लाम और क्रिश्चियनिटी से प्रेम रखें और बाहर हिंदू होने का नौटंकी करें। ये ऐसा नहीं करते, ये हैं तो हैं। और इन लोगों को लगा कि दो परसेंट, एक percent, one point nine eight percent के करीब आबादी है हिमाचल में, दो परसेंट हम लोग कर क्या सकते हैं? पॉलिटिकली फोर्स नहीं है, हम किसी को हरा जिता नहीं सकते हैं। और ऐसे में अगर शुरुआत में फाइट करने पर जुट गए तो हमारा यहाँ से बोरिया बिस्तर उठ जाएगा। तो जहाँ ये कमजोर है वहाँ तो पूरा सरेंडर है, ये घुटने पर आ जाएगा। और जब मौके की तलाश में रहेगा कि जब कहीं से कुछ ऐसी हो स्थिति तो फिर हम इसके ऊपर अटैक करें। तो ये घात लगाने वाले जो लोग हैं उनका इलाज तो ऐसे ही होना चाहिए। हिमाचल में हंगामा हुआ, मस्जिदें तोड़ी जा रही है, अपने औकात पर आ गए। Uttar Pradesh में इलाज चलना शुरू हुआ, योगी का डंडा, bulldozer, इनकाउंटर, पिटाई ठुकाई हुई, तो फिर ये धीरे धीरे अपने दड़बे में सीमित हो गए। अब क्या करेगा? अब ये लोग लड़ाई नहीं करेगा। इसके जो बड़े बड़े ये वीर अपने आप को कहता है कि हम एकजुट हैं, हम भी सड़क पर उतर जाएंगे, हम भी खून खराबा कर सकते हैं, हम बुजदिल नहीं हैं। तो बुजदिल नहीं हो तो कभी-कभी ही तुम्हारी ये हिम्मत आती है। बुजदिली जब इनको लगने लगता है कि अब तो पिट गए, तो उसके बाद कहाँ हाई कोर्ट जाएगा, कहाँ सुप्रीम कोर्ट जाएगा। हल्द्वानी हिंसा में भी यही हुआ। ये लोग हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की शरण में जाते और यहाँ के जज जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के बैठे हुए हैं वो अपने आप को इतना आदर्शवादी समझने लगते हैं। आदर्शवादी इन द सेंस, आदर्शवाद का मतलब एक पक्ष विशेष के लिए है। आदर्शवाद का मतलब हमें कम से कम ये बताया जाए कि इन्होंने अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के लिए सारी कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ा दी। मुसलमान को सुरक्षित रखना चाहते हैं, जैसे गांधी रखे, जैसे जवाहरलाल नेहरू रखे, जैसे मौलाना आजाद के चक्कर में पूरा कांग्रेस है जो उन्हीं के इशारों पर चलने लगा, सिंपैथी दिखाने लगा 1947 के बाद से, आज भी वही स्थिति है। तो ये घिर चुका है, अब आर्थिक बहिष्कार चल रहा है, अछूत बनाया जा रहा है, अब परिवार वहां से भाग रहे हैं, इन लोगों पर कार्रवाई तेज हो रही है, तो परेशानी इन लोगों की तो बढ़ेगी। और अभी परेशानी की शुरुआत है। AkhileshYadav तो चिल्ला रहा है इसलिए क्योंकि उपचुनाव आने वाले हैं, उससे पहले ऐसा ना हो जाए कि हिंदू एक हो जाए, और हिंदू एक हो गए तो इनके लिए तो एक सीट भी जीतना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये तो इसी में फायदा उठाते हैं, मुस्लिम एक रहे, हिंदू टूटा बटा हुआ फुटा हुआ रहे। तो ये स्थितियां अब धीरे धीरे कमजोर होने लगी है, इन लोगों की चालाकी अब समझ में आने लगी है। इसलिए गंगा जमुनी तहजीब, गंगा जमुनी संस्कृति, ये भाईचारा, ये सब चलने वाला नहीं है। अब धीरे धीरे हम भी उस ओर जा रहे हैं जो ये पहले से जिस रास्ते पर चलता रहा है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो बहराइच हिंसा मामले में सीएम योगी का एक्शन चर्चा में है। कट्टरपंथियों पर जिस तरह से योगी सरकार का कहर बरप रहा है, उसके बाद इनमें भगदड़ मची हुई है। इतनी बड़ी गलती करने के बाद चाहे ये हाई कोर्ट जाए या फिर सुप्रीम कोर्ट में नाक रगड़ ले, इनका इलाज तो होकर रहेगा। सीएम योगी किसी भी कीमत पर इनको छोड़ने वाले नहीं हैं। किस्सा यूपी का में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।